हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त aijaz Shah. फ्रेंड्स, बात करेंगे Shiba Inu पर, इसकी प्राइस पर, इसकी प्रेडिक्शन और दोस्तों कुछ बर्निंग के रिगार्डिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं जो कि मैंने आपके साथ शेयर करनी है। तो जाहिर सी बात है इस हिसाब से वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाती है। वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना चैनल को मत भूलिएगा, क्योंकि इसी से दोस्तों हमको बड़ी इंकरेजमेंट मिलती है और हमें लगता है कि आपका जो लव है, आपका जो प्यार है, आपकी जो कमिटमेंट है हमारे साथ, उसको हमें कंटिन्यू करना चाहिए और वीडियोस जो है वो बनती रहने चाहिए ताकि आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचती रहे। चलते हैं अपने टॉपिक की जानिब। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं कॉइन मार्केट के पर जो इस वक्त कंडीशन है, 0.4 टाइम 0 के बाद 3.1 इस वक्त इसकी प्राइस चल रही है और मार्केट रैंकिंग 13 से 14 नंबर पर इस वक्त आ चुका है। मार्केट कैप अभी भी 17 बिलियन एंड 20 करोड़ समथिंग यहाँ पर नज़र आ रही है, तो अच्छी खासी है, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। ओवरऑल क्रिप्टो मार्केट ने दोस्तों यहाँ पर करेक्शन का मूड दिखाया है। कल बीटीसी जो है वो 45,000 की जो एक साइकोलॉजिकल मैं आपको हमेशा कहता हूँ रेजिस्टेंस है, उसको क्रॉस कर गई थी, लेकिन उसके बाद अगेन जो है वो दो, दोस्तों वहां से रिजेक्शन हो गई और प्राइस नीचे आ गया। Ethereum भी बिल्कुल सेम तरह से बिहेव किया Ethereum ने भी और उसका प्राइस भी डाउन आ गया। तो shiba में भी वही चीज हमें यहां पर नजर आती है। लेकिन जो मैं आपके साथ दो चीजें यहां पर आपको इंपॉर्टेंट बताने वाला हूं, नंबर वन पर दोस्तों यह है कि ten companies that now accept Shiba Inu and Dogecoin as payment method. ठीक है, तो ये डॉज के लिए तो होगी ही, जाहिर सी बात है डॉज, लेकिन दो, 2013 का एक क्रिप्टो प्रोजेक्ट है, ठीक है, उसको उस नज़र से देखना चाहिए। Shiba Inu दोस्तों 2020 का एक क्रिप्टो प्रोजेक्ट है, उसको उस नज़र से देखना चाहिए कि अपने फर्स्ट ईयर में दोस्तों डॉज कॉइन को कितनी सपोर्ट या एक्सेप्टेंस जो है वो मार्केट के अंदर मिली थी, या बीटीसी को या किसी भी को, लेकिन यहां पर Shiba Inu ने कितनी एक्सेप्टेंस जो है वो अपने लिए पैदा कर ली है। मैं जो है वो जल्दी जल्दी से आपको कुछ चीजें जो है वो यहां पर बता देता हूं। न्यू एग कॉमर्स इंक, आपको पता ही होगा कि न्यू एग जो है वो दोस्तों इसको एक्सेप्ट करती है डॉज कॉइन को, Shiba Inu को। उसके बाद दोस्तों टेस्ला है, यहां पर एक चीज ध्यान में रखिएगा, टेस्ला शिब को नहीं करता, सिर्फ डॉज को करता है, लेकिन उससे आप टेस्ला की कार बाय नहीं कर सकते, वहां से आप कुछ पार्ट्स जो है वो डॉज कॉइन के साथ बाय कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों गेम स्टॉप, ये एक गेमिंग की बहुत बड़ी कंपनी है, वो Shiba Inu और डॉज को दोनों को एक्सेप्ट करती है। उसके बाद दोस्तों है नॉर्डस्ट्रॉम। नॉर्डस्ट्रॉम मैं आपको बता दूं यहां पर the luxury department store chain announced on December 12 it is accepting Dogecoin and Shiba Inu as payment method. तो यहां पर ये आपने देख लिया। Barnes and Noble Education Inc. On uh, December 12, the company said it accepting Dogecoin and Shiba Inu as payment method. तो ये जो रिसेंटली हुई है ना, वो सिर्फ उनकी बात कर रहे हैं, ये आप देख रहे हैं यहाँ पर दिसंबर की बात चल रही है, इससे पहले जो है कुछ कर रहे थे तो उनकी यहाँ पर बात नहीं हो रही। एएमसी इंटरटेनमेंट, अच्छा इसकी बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस है एएमसी की, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों यूटिलिटी जो है वो बहुत ज़्यादा होगी।
ये सिनेमा के लिहाज से देखा जाए, मूवीज़ को, थिएटर को अगर जहन में रखा जाए तो ये एक बहुत बड़ी कंपनी है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अल्ट्रा ब्यूटी इंक है, ये सातवें नंबर पर आ जाता है, जो कि मतलब यहाँ पर Shiba inu और डॉज को एक्सेप्ट कर रहा है। उसके बाद दोस्तों Petco health and wellness company Inc है, वूफ यहाँ पर लिखा हुआ है, in a move that could align the company with some of the dog themed hype, Petco announced it will be accepting Dogecoin and Shiba Inu as payment method. ये आपने देख लिया। उसके बाद है Bed Bath and Beyond Inc, उसके बाद है लॉज कंपनीज इंक। मतलब ये टोटल टेन कंपनीज मैंने आपको यहाँ पर बताई जो कि Shiba inu और डॉज कॉइन को एक्सेप्ट कर रही हैं। जैसे मैंने कहा कि डॉज कॉइन की एक्सेप्टेंस का मेरी नज़र में इतना बड़ा मसला नहीं है, क्योंकि दोस्तों वो 2013 का प्रोजेक्ट है, लेकिन यहाँ पर Shiba inu की एक्सेप्टेंस जो है वो मेरी नज़र में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है कि अपने फर्स्ट ईयर में अगर इतनी इंपॉर्टेंस कोई कॉइन अपने लिए पैदा कर सकता है या कर देता है तो आने वाले फाइव ईयर टेन ईयर में क्या कुछ कर सकता है। द पॉसिबिलिटीज आर हेयर. मैं ये नहीं कह रहा कि हंड्रेड परसेंट श्योर हूं कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, कोई भी हंड्रेड परसेंट श्योर। बिटकॉइन के बारे में भी हम कुछ नहीं कह सकते, तो ये तो दोस्तों अभी भी Shiba inu है। उसके बाद दोस्तों ये जो मैं पहले भी अपनी वीडियोस में मैंने आपको बताया है कि स्टीवन कूपर जो बर्निंग करने जा रहे हैं, अब ये एक कंपनी है जो कि अपना पूरा फोकस इस चीज़ पर कर रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा बर्निंग्स की जाएं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं 259 billion SHIB burned, over billion to be gone next week. तो एक बिलियन से ज़्यादा जो है वो नेक्स्ट वीक यहाँ पर Shiba inu दोस्तों बर्न होने जा रहे हैं। मेरी नज़र में ये एक बहुत बड़ी बात है। Owner of business that burn SHIB, अब ये ओनर ऑफ बिजनेस कौन है हमें पता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं Steven Cooper owner the bigger entertainment that makes sustainable SHIB burns on a regular basis has taken a Twitter to spread the word that a massive amount of SHIB have been taken out of the circulation recently. 259 million SHIB burned. यहां पर दोस्तों मैं करेक्शन कर देता हूं, टॉप पर आप देख सकते हैं 259 बिलियन लिखा हुआ है, जबकि नीचे जो है वो 259 मिलियन और फिर नियर नियरली जो है वो 259 बिलियन Shiba inu. सो यहां पर ये मैं इसमें करेक्शन कर रहा हूं, यहां पर गलत लिखा हुआ है, मैं गलत नहीं कर रहा, ठीक है। ये एक्चुअली मेरा ख्याल है कि 259 मिलियन है, बिलियन नहीं है। 259 million uh, SHIB burned, 1 billion to be gone next week. Nearly 259 billion Shiba Inu tokens have been incinerated recently by all the burning teams in the SHIB army who are struggling to reduce the circulating amount of the second largest meme coin. तो ये है कि बर्निंग अभी भी मतलब चल रही है और next week of the February जो है उसमें बहुत ज़्यादा एक बहुत बड़ी बर्निंग हो रही है। ये कंटिन्यू रहेगी नेक्स्ट वीक में। सिर्फ ये नहीं है कि वन बिलियन Shiba inu जो है वो ही बर्न हो गए, ये तो ठीक है स्टीवन कूपर कर रहे हैं, लेकिन इसके अलावा भी बर्निंग्स होती रहेंगी। मेरा ख्याल है at the end of the February हमें मतलब एक अच्छा खासा जो है वो क्वांटिटी दिखने में आएगा कि भाई इतने सारे जो है वो Shiba inu बर्न हो चुके हैं और वो एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी क्वांटिटी होगी। अब दोस्तों मैं आपको लेकर आ गया हूं यहाँ पर चार्ट पर, और चार्ट को एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसी से यहाँ पर हमें पता चलता है कि प्राइस कहाँ जाने वाला है, कहाँ पर रुकने वाला है। तो आपने कल का दिन भी देख लिया कि कहाँ तक जो है वो इसका प्राइस रुका हुआ है, और वहीं से अगेन एक रेड कैंडल बनी जो कि उसी रेजिस्टेंस पर रही जो कि मैंने यहाँ पर लगाई हुई है। और पिछली जितनी भी वीडियोज़ आपने मेरी देखी होंगी तीन चार दिन से, तो ये रेजिस्टेंस यहीं पर रखी हुई है, ठीक है, और प्राइस इससे ऊपर नहीं जा रहा, ये मैंने यहाँ पर ही रखी हुई है। आप देख रहे हैं अगेन प्राइस जो है वो करेक्शन कर रहा है, थोड़ा नीचे आ रहा है, लेकिन जो मैंने मूविंग एवरेजेस रखी है यहाँ पर प्राइस वहीं से फिर जो है वो ऊपर उठने लग गया है। लेकिन ये रेजिस्टेंस मेरी नज़र में बड़ी खतरनाक है दोस्तों, थ्री टू पर ये मतलब रेजिस्टेंस है, ठीक है। थ्री टू से प्राइस जो है वो ऊपर नहीं जा रहा, मतलब जाता तो है लेकिन क्लोज नहीं कर रहा, ऊपर ही क्लोज हो जाए ऐसा नहीं हो रहा, क्लोजिंग नीचे आकर डे की कैंडल में हो रही है। तो मेरा ख्याल है कि बार बार रिजेक्ट हो रही है, प्राइस डाउन आ सकता है यहाँ पर, मतलब चांसेस बन गए हैं डाउन आने के। अगर दोस्तों डाउन आता है तो भी मतलब मैंने आपको कल की वीडियोस में भी बताया था टू सेवन टू एट तक एक तो नंबर वन यह है कि चांसेस हैं, यहाँ तक आप ऑर्डर अपने लगा सकते हैं। नीचे जो मैंने रखा हुआ है एक, अगर मूविंग एवरेज को छोड़कर सपोर्ट रेजिस्टेंस को देखें तो टू फोर पर जो है ना वो मैंने एक सपोर्ट रखी है, यहाँ पर टू फोर पर आप ऑर्डर लगा सकते हैं कि भाई आपको Shiba Inu बाय करने हैं, ठीक है। बहुत सारे दोस्तों के ऐसे कमेंट मैंने पढ़े थे जो कि वहां पर पूछ रहे थे कि भाई एजाज भाई कहां पर बाय करें। तो दोस्तों अगर आप मतलब रिस्क लेना चाहते हैं तो यहीं पर बाय कर सकते हैं, अगर आप नहीं लेना चाहते तो आप मतलब नीचे आकर ऑर्डर जो है वो बुक कर लें, ठीक है। यहाँ पर टू फोर पर कर लें, टू थ्री पर कर लें, टू फाइव पर कर लें कि भाई यहाँ पर आपका लगा होगा, अगर प्राइस नीचे आ जाता है तो वहाँ पर आपके ऑटोमेटिकली जो है वो बाय हो जाएंगे, ठीक है। अदरवाइज shiba ऐसा एक टोकन या कॉइन बन चुका है दोस्तों कि आप यहां पर भी इसको बाय कर लेते हैं, प्राइस नीचे भी आ जाता है तो मेरी नज़र में कोई ज़्यादा टेंशन नहीं है। कम से कम मैं अपने लिहाज से कह रहा हूं, आप अपनी रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट पर चलिएगा। सो, यही बातें थी जो कि मैंने आपके साथ शेयर करना थी। I hope so कि दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।